हेलो नमस्ते, welcome back to my YouTube channel. दोस्तों आज हम डिस्कस करेंगे यूरिक एसिड के बारे में। यूरिक एसिड क्या होता है और इसका अगर हमारे ब्लड में लेवल इंक्रीज़ हो जाता है तो ये क्या हेल्थ इश्यूज़ क्रिएट कर सकता है, गाउट और यूरिक एसिड का आपस में क्या संबंध है, और क्या वाकई दालें या मिल्क प्रोडक्ट्स जो हैं हमें अगर यूरिक एसिड बढ़ा हुआ होता है खानी चाहिए या नहीं, आज इस वीडियो में हम डिटेल में डिस्कस करेंगे। सबसे पहली बात तो ये है कि यूरिक एसिड एक वेस्ट प्रोडक्ट है जो कि प्यूरीन की मेटाबॉलिज्म से हमारी बॉडी में बनता है और किडनी जो है इसे फ़िल्टर करती हैं और यूरिन से ये पास आउट हो जाता है। तो ये ब्लड में कैसे इंक्रीज़ होता है, ठीक है, या तो हमारा इंटेक बहुत ज़्यादा है या फिर किडनी की डिसफंक्शनिंग है। इंटेक यानी कि हम हमें कुछ फूड आइटम से भी जो है जो कि प्यूरिन रिच होते हैं, जैसे कि आपका ये सी फूड है या रेड मीट है और फिश है, अल्कोहल कंजम्पशन से भी इंक्रीज़ होता है। तो ऐसे कुछ फूड आइटम्स हैं जो कि मैं डिटेल में आपको प्यूरिन रिच फूड आइटम्स आपको लिस्ट बताऊंगी। तो अगर आप वो बहुत ज़्यादा ले रहे हो और वाटर इंटेक आपका बहुत कम है तो उस कारण से भी बढ़ सकता है। बट कई बार क्या होता है, कई वेजिटेरियंस भी हैं जिनका जो है यूरिक एसिड इंक्रीज होता है, वो बिल्कुल कुछ नहीं खाते नॉनवेज, तो उसमें क्या है आ, फिर भी यूरिक एसिड बढ़ा हुआ है। तो उसमें जो रीज़न फाइंड आउट हम करते हैं वो ये है कि उनकी किडनीज़ की फंक्शनिंग प्रॉपर नहीं है। इसके अलावा और भी कई रीज़न हैं, जैसे कि हो सकता है आप ओबीज़ हो, आप डायबिटिक हो, उस केस में भी हो सकता है। वाटर पिल्स यानी कि अगर आप डायूरेटिक्स टैबलेट लेते हो जो कि बीपी हाई अगर होता है तो उसमें देते हैं। अगर प्रोलॉन्ग यूज़ ऑफ आप डायूरेटिक्स टैबलेट्स का यूज़ करते हो तब भी यूरिक एसिड इंक्रीज़ हो जाता है। इसके अलावा ऑटो इम्यून डिसऑर्डर है, और अगर आप फ्रुक्टोज़ रिच फूड बहुत ज़्यादा कंज्यूम करते हो, फ्रुक्टोज़ रिच फूड में जैसे कि जो आप ये पैकेट वाले फ्रूट जूसेस लेते हो और ग्रीक योगर्ट है, आइस टी है, कुकीज़ हैं, तो कुछ इन आइटम्स में जो कि कॉर्न सिरप जिसमें डला होता है वो फ्रुक्टोज़ रिच होता है, तो वो भी एक कारण होता है आपका यूरिक एसिड इंक्रीज़ करने का। इसके अलावा जो लोग कीटो डाइट बहुत ज़्यादा करते हैं, बहुत लंबे टाइम के लिए करते हैं, या जो लोग फ्रूट फास्ट करते हैं, क्योंकि देखो फ्रूट में भी फ्रक्टोज़ कंटेंट होता है, हालांकि फ्रूट्स हेल्थ के लिए अच्छे होते हैं, बट फ्रूट फास्टिंग में तो इंटेक बहुत ज़्यादा हो जाता है ना, तो excess of everything is bad. तो इन that case भी जो लोग फ्रूट फास्टिंग कभी कभी तो कोई बात नहीं, बहुत ज़्यादा करते हैं, तो उनका भी यूरिक एसिड जो है वो इंक्रीज़ हो सकता है। इसके अलावा जो है अगर आपका विटामिन डी थ्री लेवल बहुत ज़्यादा हो, बहुत कम भी नुकसान देता है बट बहुत ज़्यादा हो तब भी जो है यूरिक एसिड इंक्रीज़ हो सकता है। सॉल्ट इंटेक बहुत ज़्यादा हो, अगर आप बहुत नमक खाते हो और ये जो प्रोसेस्ड फूड होते हैं या जो प्रिजर्वेटिव वाली चीज़ें होती हैं, पैकेज फूड होते हैं, इनमें तो बहुत ज़्यादा सॉल्ट कंटेंट होता है, तो अगर आप वो कंज्यूम करते हो तो वो भी रीज़न हो सकता है। जेनेटिक तो है ही, अगर आपके पेरेंट्स को ये प्रॉब्लम है तो हो सकता है आपका भी यूरिक एसिड जो है वो इंक्रीज हो। इसके अलावा जो है जो स्टेरॉयड इंटेक बहुत ज़्यादा हो तब भी हो जाता है। इसके अलावा प्यूरिन का क्या है कि प्यूरिन जो है हमारी बॉडी भी बनाती है, जिसे कहते हैं एंडोजिनस, और जो है हमें खाने से भी मिलता है, वो खाने मैंने आपको बता दिए, ठीक है। तो अब इससे होता क्या है, अगर यूरिक एसिड इंक्रीज़ होता है तो उसमें क्या हो सकता है, देखो अगर ये लेवल ब्लड में बार बार इंक्रीज़ होना शुरू हो जाता है तो हो सकता है ये क्रिस्टल्स बनाने शुरू कर दे आपके स्मॉल जॉइंट से। शुरू ये स्मॉल जॉइंट से होता है और अगर आप इसे इग्नोर करते हो ये क्रॉनिक हो जाता है तो ये लार्जर जॉइंट्स को भी इन्वॉल्व करता है। ये क्या करता है जॉइंट में, ये क्रिस्टल्स की फॉर्मेशन करता है, छोटे छोटे क्रिस्टल्स बनने शुरू हो जाते हैं जिसे हम कहते हैं टोफाई, और वो जो है अगर इन्फ्लामेशन हो जाती है तो बहुत पेन करते हैं। कई बार क्या होता है कि आप रात को आराम से सोते हो, राइट, आप आराम से सोए और एकदम से आपकी नींद खुलती है, पैर के अंगूठे में पेन बहुत ज़्यादा होती है, वो आपको रेड भी लगेगा और टेंडरनेस भी होती है जब आप छूते हो तो एकदम से आपकी नींद because of that pain आपकी नींद खुलती है। तो वो जो पेन होती है वो because of that tophi formation, जिसे हम कहते हैं टोफेशियस गाउट, ये एक्यूट गाउट का इंडिकेशन है। ये सब इसलिए होता है कि because of inflammation, तो वो पेन बहुत करता है। फिर धीरे धीरे अगर आप इसे इग्नोर करते हो, आप कोई मेडिसिन नहीं लेते, आप डाइट का ध्यान नहीं रखते, आपका नॉनवेज इंटेक और अल्कोहल का इंटेक बहुत ज़्यादा रहता है, वाटर इंटेक आपका कम रहता है, तो उस केस में क्या होता है ये क्रॉनिक में चेंज हो जाता है, क्योंकि जो अटैक के एपिसोड्स हैं वो बार बार होते हैं। तो इसलिए आपको जब भी आपके ब्लड में सीरम यूरिक एसिड आपका जब भी रेज आता है तो आपने अपनी डाइट का बहुत ज़्यादा ध्यान रखना है ताकि आपको एज सच मेडिसिन की ज़रूरत ही ना पड़े, ठीक है। बट फिर भी आयुर्वेद में भी बहुत अच्छा ट्रीटमेंट है इसका, और ऐसी बात नहीं है, एलोपैथिक में भी बहुत अच्छा है। तो बट एलोपैथिक में क्या होता है, कई बार हम जब लंबे टाइम तक जाइलोरिक जो जो भी टैबलेट्स ऐड करते हैं वो लेते हैं तो यूरिक एसिड का लेवल कई बार बहुत कम हो जाता है, और यूरिक एसिड कम हो अपने लेवल से तब भी नुकसान देता है, ज़्यादा हो तब भी नुकसान देता है। इसका जो मेल में नॉर्मल वैल्यू है वो है 3.4 टू 7 मिलीग्राम पर डेसीलीटर और फीमेल में है 2.4 टू 6 मिलीग्राम पर डेसीलीटर और बच्चों में है 2 टू फाइव मिलीग्राम पर डेसीलीटर। अब इससे अगर कम है तब भी मुश्किल, और अगर इससे ज़्यादा है तब भी। तो यूरिक एसिड का जो लेवल नॉर्मल होना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि अगर ये और भी ज़्यादा रहेगा तो किडनी स्टोन्स भी कर सकता है और इन सम केसेस ये रीनल फेलियर भी कर सकता है। तो अब हम डिस्कस कर लेते हैं डोंट्स एंड डूज़ के बारे में। डोंट्स में हम सबसे पहले ये, वो जैसे मैंने आपको बताया कि आपको नॉनवेज बंद करना पड़ेगा, रेड मीट बिल्कुल नहीं खाना। फ़िश जो है हालांकि हेल्थ के लिए अच्छी होती है, बट क्योंकि प्यूरिन कंटेंट फ़िश में बहुत ज़्यादा होता है, चाहे सार्डिन्स है, सालमन है, टूना है, आपने वो नहीं लेनी। सी फूड बंद कर देने हैं, प्रॉन, ऑयस्टर, लोबस्टर कुछ भी नहीं आपने खाना, राइट। अल्कोहल तो बिल्कुल big no to alcohol, alcohol आपने नहीं लेनी। शुगर, रिफाइंड जो शुगर है उसको बिल्कुल नहीं आपने कंज्यूम करना, रिफाइंड कार्ब्स भी नहीं कंज्यूम करने, फ्रुक्टोज़ भी जो है आपने अपनी डाइट में बंद कर देना है। जो फ्रुक्टोज़ के मैंने आपको बताया ही है, आइस टी हो गया, आपके जो कैंड जूसेस हो गए, कुकीज़ हैं, और इसके अलावा जो ग्रीक योगर्ट है, ये सब आपने बिल्कुल नहीं लेना। इवन हनी और डेट्स भी जो हैं आपने यूरिक एसिड अगर आपका बढ़ा हुआ है तो आपने अवॉइड करनी है। फिर जो है इसके अलावा आपने ईस्ट एक्सट्रैक्ट्स जो हैं वो आपने नहीं लेने। और अगर आप चाहते हो, कुछ पुरानी स्टडीज़ में ऐसा भी है कि पल्सेस नहीं खानी, या जैसे एस्पेरेगस है और मशरूम है, स्पिनच है, ये नहीं खानी। बट न्यू जो रिसर्चेज हैव शोन कि आप अपना वाटर इंटेक अच्छा रखो और अपना एक्टिव लाइफस्टाइल रखो तो आप मॉडरेट अमाउंट में पल्सेस खा सकते हो। पहले सोयाबीन, चना, राजमा ये सब मना करते थे, बट अब जो न्यू स्टडीज़ आई हैं उसमें ये है कि आप मॉडरेट अमाउंट में ये सब चीज़ें ले सकते हो। आप थोड़ा बहुत मशरूम भी खा सकते हो, थोड़ी बहुत दालें भी खा सकते हो, कम्प्लीटली अवॉइड करने की ज़रूरत नहीं है। पर क्या होता है, लिसन टू your body, अगर आपका जॉइंट पेन बहुत ज़्यादा है तो क्योंकि ये जो दालें हैं और ये स्पिनच है, ये गैस फॉर्मिंग है, जिन लोगों की गै, को गैस बहुत ज़्यादा बनती है तो उस केस में क्या होता है कि ये सब खाना उनको सूट नहीं करता, तो उस वजह से पेन ट्रिगर हो सकती है। As such uric acid formation का इतना कोई बड़ा रोल नहीं है इसका। तो लिसन टू your body, अगर आपको लगता है चना राजमा खाने से आपको पेन हो रही है या पालक खाने से उस दिन आपकी पेन बढ़ गई है, तो आप तब उस केस में अवॉइड कर सकते हो। और वैसे भी हम दालें कितना खाते हैं, एक आध पूरे दिन में देखा जाए तो एक मील में ही होती है दाल हमारे, या फिर चने राजमा तो हफ्ते दस दिन में कभी बनते हैं। तो you can have it, आप अमाउंट डिसाइड करें कि आप एक छोटी कटोरी आप आराम से खा सकते हैं। अब क्या है, आपने और क्या करना है, अब हम अपनी डाइट में हम ऐसा क्या इंक्लूड करें, अब हम वो डिस्कस कर लेते हैं, राइट। तो सबसे पहली बात है कि आप जो है वाटर इनटेक अपना इंक्रीज़ करें। अगर आपका पानी आप अच्छे से पियोगे, कुछ केसेस में जो है पानी का एक लिमिटेड अमाउंट होता है। अगर आपको कोई किडनी की प्रॉब्लम है, कोई आपको रीनल इम्पेयरमेंट है, तो उस केस में आप डॉक्टर से कंसल्ट करें। अदरवाइज़ अगर आपको रीनल इम्पेयरमेंट नहीं है, किडनी की प्रॉब्लम नहीं है, तो आप वाटर इनटेक इंक्रीज़ करें। इसके बाद आपने एक्टिव रहना है। और थर्ड ये है कि आपने अपनी डाइट में वो चीज़ इंक्लूड करनी है जो कि फाइबर रिच हो, क्योंकि इन्फ्लामेशन हो जाती है तो एंटी इन्फ्लामेटरी फूड इंक्लूड करना है। और अगर आपका जो आपने अल्कलाइन जो जो आपका इंटरनल मीडिया अल्कलाइन करता है, यानी कि ऐसे फूड इंक्लूड करने हैं जो अल्कलाइनाइज़र हो, ठीक है। तो इस टाइप के आपने फूड इंक्लूड करने हैं जो कि आपका एसिड लेवल कम करें और अल्कलाइन जो है वो इंक्रीज़ करें। इसमें सबसे पहले आता है एप्पल साइडर विनेगर, फिर आता है आपका लेमन, और इसके बाद अगर आता है आपने जो एंटी इन्फ्लामेटरी फूड इंक्लूड करने हैं उसमें आता है आप टर्मरिक इंक्लूड कर सकते हो, सिनेमन इंक्लूड कर सकते हो, जिंजर है वो बहुत अच्छा है, तो आप इसकी एक चाय भी बना सकते हो <coughs> सॉरी। फिर आपने एंटी इन्फ्लामेटरी फूड इंक्लूड करने हैं जिसमें आता है बेरीज़, चेरीज़, स्ट्रॉबेरीज़, ये बहुत अच्छे हैं इन्फ्लामेशन कम करने के लिए, तो आप ये भी अपनी डाइट में इंक्लूड कर सकते हो। इसके अलावा जो है ग्रीन लीफी वेजिटेबल जो हैं वो बहुत ही इफ़ेक्टिव हैं। मैं कितनी बार आपकी आपको अपनी वीडियोस में बताती हूँ, जितना हरा उतना खरा। तो आप जितनी ये ग्रीन लीफी वेजिटेबल्स ऐड करोगे अपनी डाइट में तो वो बहुत अच्छी हैं, ओवरऑल हेल्थ के लिए ही बहुत अच्छी हैं। इसके अलावा स्मॉल अमाउंट ऑफ कॉफ़ी भी आपका यूरिक एसिड लेवल जो है वो रिड्यूस करती है, बट अगर आपका बीपी हाई रहता है तो आपने कॉफ़ी का को कंज्यूम नहीं करना। आप अपनी डाइट में कुछ नट्स इंक्लूड कर सकते हो, आलमंड्स, वॉलनट, इसके अलावा चिया सीड्स हैं, फ्लैक्स सीड्स हैं, तो ये भी आपका जो है यूरिक एसिड लेवल ठीक रखती हैं। इसके अलावा आपने कभी भी अगर आपका यूरिक एसिड लेवल इंक्रीज्ड है तो आपने कीटो डाइट नहीं करनी, इंटरमिटेंट फास्टिंग नहीं करनी है आपने अगर आपका यूरिक एसिड लेवल इंक्रीज है। विटामिन सी रिच फूड का बहुत ज़्यादा रोल है। आप अपनी डाइट में पाइनएप्पल, कीवी, ऑरेंज, पपाया, जो जितने भी विटामिन सी रिच फूड हैं वो इंक्लूड करें, क्योंकि वो जो है यूरिक एसिड को फ्लश आउट करने में हेल्प करता है। इसके अलावा जो है आपने इंक्लूड करना है potassium rich food, salt intake आपने कम करना है, सोडियम कंटेंट कम करना है और पोटेशियम जो है वो आपका इंक्रीज़ करना है अपनी डाइट में, जो कि आपका बनाना आ गया, कोकोनट वाटर है, कुकुम्बर है, जुकूनी, पंपकिन। इसके अलावा आप गार्लिक और अनियन भी जो है बहुत बेनिफिशियल है आपका यूरिक एसिड लेवल कंट्रोल करने में। आयुर्वेद में तो बहुत अच्छा गिलोय का रोल है, त्रिफला है, और इसके अलावा जो है गुग्गुल है, एलोवेरा है, तो आप जो है ये इंक्लूड कर सकते हो। फिर भी अगर आपका यूरिक एसिड बहुत बढ़ा हुआ है तो आपने क्या करना है, सोडियम बाइकार्बोनेट एक छोटा चम्मच आपने रात को लेना है एक गिलास पानी में, तो आप हफ्ते में दो बार ये ट्राई कर सकते हो, तो ये भी बहुत इफ़ेक्टिव है। फिर पोटेशियम सिट्रेट जो है वो आप सप्लीमेंट्स इंक्लूड कर सकते हो 300 मिलीग्राम के, पर ये सब चीज़ें डॉक्टर से ज़रूर कंसल्ट करें। करक्यूमिन के भी सप्लीमेंट्स आते हैं और ओमेगा थ्री फैटी एसिड के कैप्सूल्स भी इंक्लूड करोगे, क्योंकि ये जो है इन्फ्लामेशन कम करते हैं। तो आप ये सब छोटे छोटी चीज़ें अपनी डाइट में इंक्लूड करो और डोंट्स का भी ध्यान रखो कि क्या नहीं खाना, तो डेफिनेटली जो है आपका यूरिक एसिड जो है within one month without medicine normal आ जाएगा। Thank you very much for watching this video. Bye bye.